Hello everyone, स्वागत है आप लोगों का मेरी YouTube चैनल LWD Job में काफी अच्छी वेकेंसी की बात करने वाले हैं, जहां पर कोई भी graduate pass candidate आविधन कर सकते हैं, Central Government की वेकेंसी आई है, permanent job रहेगी 17,727 वेकेंसी जो है आपकी जारी की गई है, यह काफी जो है अच्छा चांस रहेगा जो भी graduate pass candidate आविधन करने के इच्छोक रहेंगे, detail में जानकरी आप लोगों को इस वीडियो में दी जाएगी, कैसे जो है आविधन करना है, आविधन सुल्क भी ज्यादा नहीं है, मात्र 100 रुपीज है और जिसमें SC, ST, PWD और woman candidate के लिए कोई भी फीज नहीं रखी गई है, ठीक ह बाकी general candidate और OBC, इनकी केवल 100 रुपीज है, जिसमें महलाओं की तो आपको बता ही दी, किसी भी category की है, कोई भी फीज नहीं है, तो चलिए देख लेते हैं, सबसे पहले पीडियो फाइल काफी बड़ी है, कुछ जो important जो की आप लोगों के application form फिल करने से पहले आपको जानक सबसे पहले जो है आप यहां देखें, vacancies and reservation, reservation जो है, जो भी आरक्षित वर्ग है, उनको मिलेगा, जो है आयू में कहें, there are approximately 1727 vacancies, 1727 की लगभग जो है vacancies जारी की गई है, और इन में जो है group B, C, इनकी vacancy है, group A की vacancy नहीं है, तो higher qualification जो है, नहीं मांगी गई है, और कुछ एकाद post ऐसी है, जहां पर qualification graduation से अधिक है, उनकी हम बात नहीं करेंगे, इस वीडियो में हम बात करेंगे, केवल graduate pass candidate जहां आवेधन कर पाएंगे, तो चलिए देख लेते हैं, starting date क्या रहेगी, application form apply करने की last date क्या है, वो सारी चीज़े सम give file है, detail of post की अधि हम बात करें, तो pay level 7, 44,900 basic पे से लेकर 142,000 तक यहां पर salary रहेगी, group B की post है, उसके बाद pay level 6 के according यह भी group B की post है, 35,000 से अधिक basic पे ही रहेगी, यानि यह जो है, आपकी salary 60,000, 65,000 से अधिक आपकी बनेगी, pay level 5 के according, group C की जो है, post रहेगी, next जो है, group C के अंतरगत ही, pay level 4 के according, यहां पर आपकी salary रखी गई है, ठीक है, vacancy जारी की गई है, SSC की तरफ से, भारत सरकार कार्मिक लोग शिकायत, तथा pension मंत्राले, करमचारी चयन आयोग, तो यहां देखें, notice में, combined graduate level examination 2024, यानि कि graduate pass candidate बिल्कुल आविधन कर सकते हैं, जो last year, जिनका graduation चल रहा है, और आपके result आने से पहले आपकी graduation complete हो जाती है, आपके हाथ में mark sheet आ जाती है, तो वो candidate भी जो है आविधन कर सकते हैं, ठीक है, तो मुझे लगता है कि जादा charges भी नहीं है, मात्र 100 रुपे ही है, general category के, तो आविधन करने में कोई बुराई नहीं है, online application जो है, वो 24 जून से start हो चुके हैं, और 24 जुलाई 2024 तक रहेंगे, last date जो है, 24 जुलाई 2024, last date online payment की 25 जुलाई है, अगर कोई mistake हो जाती है application form में, तो 10 अगस्त से 11 अगस्त, दो डेट हैं correction की, इसमें जो है selection कैसे रहेगा, तो काफी अच्छी जू है, जू है, central government की permanent job है, salary भी आप देख रहे थे, कि basic पे ही जो है आप लोगों का 44,000 group B के अंतरगत है, तो salary काफी अच्छी जाएगी, आगे चलके जो है, आपकी salary जो है, कम से कम 80,000, 1 lakh तक जो है आपकी जाने वाली है, tier 1 exam आपका September, October मन्त में होगा, और tier 2 exam, ये computer based examination रहेंगे, ये December में होगा, ठीक है, अब जो है, पोस्ट देख लेते हैं, group B के अंतरगत, कौनसी पोस्ट है, age limit जो है, वो अधिक्तम 30 वर्स है, IUC में छूट बिल्कुल आप लोगों को दी ही जाएगी, जो भी आरक्षित वर्ग है, अभी कितना जो है दिया जाएगा, वो अभी देखेंगे, assistance action officer group B के अंतरगत, पोस्ट है, उसके बाद जो है, अलग-अलग department है इसमें भी, inspector of income tax, इनमें सभी में जो है, graduation आपने किसी भी stream से किया है, आप लोग apply कर सकते हैं, ठीक है, next जो है, group B के अंतरगत ही, और भी जो है, पोस्ट है, जिसमें भी आप apply करने के चुक रहेंगे, वो आप यहाँ देख लेंगे, auditor group C के अंतरगत और accountant, group C के अंतरगत है, इसमें अधिक्तम IUC मा जो है, 27 यर है, ठीक है, तो यह post है, IUC मा में जो छूट है, वो कितनी दी जा रही है, तो भारत में आप किसी भी राज्य के नागरिक हैं, आप लोग आविदन बिल्कुल कर पाएंगे, age limit जो है, यहाँ पर calculate होगी, 1 अगस्त दो हजार 24 को बेस रखके, ठीक है, तो इसमें जो है, आप यह देख लें, कि जिन candidate का जन्म, 2 अगस्त 1997 से लेकर 1 अगस्त 2006, इसके बीच में हुआ है, इस तरीके से आप देख लें, ठीक है, कितनी चूट है, तो SCST को 5 साल की है, OBC को 3 साल की, PWVD Unreserved में 10 साल की है, OBC को 13 साल की है, SCST को 15 साल की है, X-Serviceman 3 साल की, ठीक है, जो भी वीडियोज, candidate है, तो उनको जो है, 35 यर, यह है, सामान्य वर्ग की जो महला है, और SCST अगर है, तो 40 वर्ष, काफी बड़ी जो है, PDF फाइल है, अप्लाइ करने से पहले आप लोगों को अच्छे से जो है, पढ़ना रहेगा, Educational Qualification के लिए, जैसा कि मैंने आपको बताया, कि Any Graduate Pass Candidate अप्लाइ कर सकते हैं, दो-तीन पोस्ट ऐसी है, जहाँ, बैसलर डिग्री से अधिक जो है, आपकी होनी चाहिए, इनको आप अगर छोड़ दें, All Other Posts, केवल बैसलर डिग्री, कितनी भी परसेंटेज आपकी रही है, इस नातक में, बिल्कुल आप अप्लाइ कर पाएंगे, ठीक है? बाकी तीन पोस्ट यह ऐसी है, बैचलर से अधिक है आपका पास, तो इसमें अप्लाइ कर सकते हैं, ठीक है? कैसे अप्लाइ करना है? तो यह आप अच्छे से देख लेंगे, फिर अप्लाइ करेंगे, एप्लिकेशन फॉर्म स्टार्ट अल्रेडी हो चुके हैं, कोई भी फीस नहीं है, तो इंपोर्टेंट जो भी है, वो मैंने आप लोगों को बता दिया है, एग्जामिनेशन सेंटर जो है, वो क्या रखे जाएंगे? तो वो आप देख सकते हैं, अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग जो है, एप्लिकेशन फॉर्म में फिल कर लेंगे, एग्जामिनेशन जो है, आपके, स्कीम आफ एग्जामिनेशन भी जो है, यहां पर बताया है के टियर वन में आपके क्या पूछा जाएगा? GKGS Maths English Tier 1 में Tier 2 जो है इसमें आपके जो है वो Paper 1 and Paper 2 इस तरीके से रहेगा ठीक है अलग-अलग subject, अलग-अलग post wise आपको देखना होगा तो सबसे पहले जो है आप लोगों को पूरी जो है PDF फाइल पढ़नी है official website पर आना है SSC की और इसमें जो है notice board में आप लोगों को June 24, 2014 का June 24, notice of combined graduate level examination 2024 बिल्कुल fresh advertisement ही है दो ही दिन हुए है तो इस पर जो है click करके पूरी PDF फाइल ओपन करनी है इसको अच्छे से read out करना है और जैसा इसमें बताया गया है कैसे apply करेंगे तो step by step जो है follow करना है कोई mistake नहीं करनी है क्योंकि अगर आप application form में mistake करते हैं तो correction के लिए भी जो है fees ली जाती है ठीक है तो कोई गलती करनी ही नहीं है तो यह vacancy रही मुझे लगा आप लोगों को बिल्कुल बतानी चाहिए जो भी graduate pass candidate है और central government की vacancy जो है पर्मानेंट vacancy में जो है बिल्कुल form apply करना चाते हैं तो यह detail में आप लोग पढ़िएगा vacancy SSC की तरफ है short service commission की तरफ से मिलेंगे next video में thank you